कपूर खांदान में एक बार फिर हुई शादी और घर में पाओं पड़े बहु के इस शादी ने एक बार फिर खांदान में खुश्यों की जड़ी लगा दी है कुछ भी मिले ना आकर कहने को इतनी भी क्या है फिकर रहने दो ये शादी पूरी इंड़ोस्ट्री में चर्चा का विषय रही और इस ने कपूर खांदान की दरजनों शाज़दार शादियों की याद दिला दी लेकिन क्या आप जानते हैं कि कपूर खांदान में सभी शादियां अविवावकों की मर्जी से नहीं हुई हैं क्या आप मानेंगे कि इस खांदान की जो बहुएं फिल्मे बैक्ग्राउंड से आती थी उन्हें भी अपना करियर छोड़ना पड़ा था क्या आप यकीन करेंगे कि कपूर खांदान में कई शादियां चली ही नहीं जानेंगे और भी बहुत कुछ बस आप बने रहिए हमारे साथ नमस्कार आप देख रहें ड्रामा सरीज इंडियन और मैं हूँ शशी प्रिया रणवीर कपूर की आलिया भट से हुई शादी से कपूर खांदान की शादियां एक बार फिर चर्चा में आ गई हैं एक अरसे तक वॉलेवुड पर राज कटने वाले इस परिवार की पांच पीडियां फिल्मों में आ चुकी हैं और उनमें होने वाली कई शादियां मीडिया की सुर्खियां बनी हाला कि इस खांदान की सारी शादियां सफल नहीं रहीं लेकिन अगर वॉलेवुड के लिहाज से देखा जाए तो इस परिवार की जोडियां सबसे सफल कपल्स में गिनी जा सकती है अगर सबसे सफल कपल की बात करें तो सबसे पहले बात आती है पृत्वी राज कपूर की काफी कम उम्ड में हुआ था पृत्वी राज कपूर का विवाह फिल्मों में कपूर खांदान के संस्थापक पृत्वी राज कपूर की शादी मात्र 17 साल की उम्र में हुई थी उन्होंने 1923 में खुझ से 3 साल छोटी रामशर्नी महरा से पिशावर में ब्याहरा चाया था उस वक्त वो पिशावर के एड़वर्ड कॉलेज में पढ़ते थे रामशर्नी एक अनाथ थी जिनका पालन पोशन उनके पडोसियों ने किया था वो काफी खूबसूरत थी इसलिए प्रिथवी राज उनके प्रती आकरशित हो गए शादी के एक साल बाद ही प्रिथवी राज के यहां राज कपूर का जन्म हुआ और भी कई बच्चे हुए जिनमे थे राज कपूर, शमशेर, राज और शम्मी कपूर, शशी कपूर और उर्मी प्रिथवी राज ने ही कराई थी राज कपूर की शादी दरसल वो अपनी ड्रामा कंपनी के साथ एक बर मध्य प्रदेश के रीवा गए थे जहां उनकी सुरक्षा की जिम्मेदारी जिस पुलिस को मिली थी वो थे आईजी करतार नाथ मलहोत्रा दोनों दूर के रिष्टेदार भी निकल गए और उनमें गहरी दोस्ती भी हो गई दोनों ने अपनी दोस्ती को रिष्टेदारी में बदलने में जरा भी देर नहीं लगाई और मलोत्रा साहब की बेटी क्रिशना की शादी फृत्वी राज साहब के बेटे राज से तै हो गई राज कपूर का 12 मई 1946 को क्रिशना मलोत्रा से विवाह हुआ शादी के वक्त राज 22 साल के थे और क्रिशना उन से 6 साल छोटी यानी महज 16 साल की थी ये शादी बिलकुल एरेंज मैरेज थी कहते हैं शादी से पहले ही राज उस समय कृष्णा पर फिदा हो गए थे जब उन्हें सफेद साडी में उन्होंने देखा था कृष्णा कपूर फिल्मों से दूर रही लेकिन उनकी तीन भाईयों प्रेमनात, नरेंद्रनात और राजिंद्रनात ने फिल्मों में लंबी पारी खेली कपूर खांदान पर एक और वीडियो इस चैनल पर है जिसका लिंक आई बटन में है आप वहाँ पर जाकर देख सकते हैं राज कपूर कृष्णा के पांच बच्चे हुए जो थे रनदीर कपूर, रिशी कपूर, राजीव कपूर, रीमा और रितूर शमी कपूर और गीता बाली की शादी भी बहुत ही खास रही थी क्यूंकि ये भी परिवार के खिलाफ में ही था जी हाँ, शमी कपूर और गीता बाली की शादी की खिलाफ थे परिवार वाले पृत्वी राज अपने बेटों शमी कपूर और शशी कपूर की शादियां भी उसी धूम धाम से करना चाहते थे जिससे राज कपूर की हुई थी लेकिन शायद इश्वर को ऐसा मनजूर नहीं था 1955 में मिस कोका कोला और रंगीन राते की शुटिंग के दौरान शमी की मुलाकात अभीनेतरी गीता बाली से हुई इसी धर मियान दोनों में प्यार हो गया कपूर परिवार नहीं चाहता था कि शमी एक अभीनेतरी से शादि करें इसके उलट शमी गीता से शादि करने के लिए उतावले थे 23 अगस्त 1955 को जब शमी गीता रात 11 बजे मुंबई के जुहू में एक होटल में बैठे थे तब ही शमी ने गीता को प्रपोस किया गीता ने प्रपोसल स्विकार कर लिया लेकिन कहा कि शादी अभी करनी होगी फिरानन भानन में दोनों वान गंगा मंदिर पहुँचे तो पुजारी ने दोनों की शादी करवा दी इस शादी के एक मात्र गवाह भी सर्फ पुजारी ही थे कहते हैं दोनों के पास विवाह सामागरी नहीं थी तो शमी कपूर ने गीता बाली के लिपस्टिक से उनकी मांग भर दी थी दोनों की दो बच्चे हुए आदित्य राज कपूर और कंचन आदित्य कुछ फिल्मों में नजर आये लेकिन कंचन फिल्मों से दूर रही बाद में एक बिमारी में गीता कपूर का निधन हो गया कुछ साल बाद शमी कपूर ने एक रियासत की राजकुमारी नीला देवी से शादी कर ली और अब बाद कपूर खांदान के चौथे शादी की जी हाँ ये चौथी शादी थी शशी कपूर की शशी कपूर ने पांच साल बड़ी जेनिफर से शादी की थी शशी कपूर ने सर्फ 20 साल की उम्र में खुद से 5 साल बड़ी जेनिफर केंडल से शादी रचाली थी जब शशी मात्र 18 साल के थे तभी से उनका दिल जेनिफर के साथ शादी करने के लिए मचलने लगा था घरवालों ने उनके उम्र का हवाला देते विए शादी से इंकार कर दिया था कपूर परिवार जेनिफर को बहू नहीं बनाना चाहता था लेकिन शशी अर गय थे कि शादी होगी तो उसी लड़की से खेर दो जुलाई 1958 को प्रिथवी राज के माटूंगा इस सित घर में दोनों की शादी हुई पाचवी शादी रंधीर कपूर और बवीदा की थी कैसे हुई थी ये भी ज़रा जान लीजे राज ने बेटे रंधीर कपूर को बतोर नायक और निर्देशक लाँच करने के लिए कल आज और कल का प्रोजेक्ट शुरू किया इसमें उन्होंने हिरोईन के रूप में बवीदा को कास्ट किया फिल्म के शुटिंग के दोरान ही रंधीर बवीदा के प्यार में पागल हो गए कपूर खांदान फिर एक अभिनेतरी को बहूर नहीं बनाना चाहता था लेकिन रंधीर की जिद के आगे किसी की नहीं चली फिल्म के रिलीज के करीब एक महीने पहले 6 नफंबर 1971 को ही दोनों की शादी हुई दोनों की दो बेटिया हैं करिश्मा कपूर और करीना कपूर और हम बाद छठे नंबर की शादी की जी हाँ ये शादी थी रिशी और मीतू की रिशी कपूर और मीतू कपूर को भी साथ काम करने के दोरान ही एक दूसरे से प्यार हुआ रिशी नीतू रफू चकर और खेल खेल में के बाद जब कश्मीर में कभी कभी की शुटिंग कर रहे थे तब ही दोनों के बीच प्रेम की खिचड़ी पकी जब रिशी ने नीतू से शादी करनी की इक्ष़ जताई तो इसके लिए राज कपूर जट से तयार हो गए 13 अप्रेल 1989 को बैशाखी के दिन दोनों की सगाई हुई फिर 22 जनवरी 1980 को दोनों का विवा हुआ दोनों के दो बच्चे हैं रणवीर कपूर और रिदिमा साथवे नमबर की शादी की बात कर लेते हैं जो थी राजीव कपूर और आरती सबरवाल की राजीव कपूर ने आर्किटिक आरती सबरवाल से वर्ष 2001 में शादी की थी राजीव कपूर ने कैनेडा में रहने वाली आर्टी से जब शादी की तो उन्हें लगा कि सब कुछ ठीक ठाक होगा लेकिन सारी चीजें बहुत ही जुदा हुई कुछ फिल्मों में राजीव कपूर ने काम किया लेकिन दोनों का दो साल बाद यानि 2003 में ही तलाक हो गया आर्टी कैनेडा में रहने लगी और बाद में दिल्ली में अचार का कारूबार करने लगी वो अकसर दिल्ली की हाई प्रोफाइल पार्टियों में नजर आती थी राजीव का भी वर्ष 2020 में निधन हो गया और अब बहरी आती है आठवी नंबर की शादी की जो थी आदित्ते राज कपूर और प्रिती की शमी कपूर के बेटे आदित्ते राज कपूर ने वर्ष 1982 में ही प्रिती से शादी की थी दोनों के दो बच्चे हैं विश्व प्रताप कपूर और तुलसी कपूर और अब बारी आती है करन कपूर और लोडना की जो थी नौवे नंबर की शादी इकका दुका फिल्मों में किसमत आज माने के बाद करन कपूर ने फिल्में छोड़ दी और ब्रितेन में बता और फोटोग्राफर अपना कारूबार जमा लिया उन्होंने 1978 में मौडल लोडना कपूर से शादी की थी हलाकि दोनों का वर्ष 1993 में तलाक हो गया दोनों के दो बच्चे हैं आलिया कपूर और जौाँच कपूर और अब बात कर लेते हैं कुनाल कपूर और शीना की जो थी दसवे नंबर की शादी शशी कपूर के बड़े बेटे कुणाल की शादी, फिल्म निर्माता, रमेश सिप्पी की बेटी सीना सिप्पी से 1980 के दशक में हुई थी दोनों ने वर्ष 2014 में तलाक ले लिया है दोनों के दो बच्चे हैं जहान पृत्विराज कपूर और शायरा कपूर और अब चर्चा कुछ और शादियों की जो कपूर खानदान से ही जुड़ी हुई है जैसे निखिल नंदा, श्वेता नंदा निखिल को बच्चन परिवार बहुत पसंद करता है और इसलिए अमिताब बच्चन और अजया बच्चन ने अपनी लाडली बेटी की शादी निखिल से की दोनों की शादी साल 1997 में हुई थी और आपको बता दें कि ये उस समय की सबसे बड़ी शादी थी ऐसी ही एक शादी हुई करिश्मा कपूर संजय कपूर की जिहां करिश्मा कपूर की शादी पहले अभिशेक बच्चन से होना तै हुई थी लेकिन सगाई के बाद दोनों का रिष्टा तूट गया कहा जाता है कि ये रिष्टा भी बबीता की वजह से तूटा कुछ समय बाद करिश्मा की जंदगी में उनके फ्रेंट संजे कपूर आए संजे एक बिजनसमैन थे और उनका पहली शादी से तलाक भी हुआ था खैर करिश्मा और संजे ने एक दूसरे को दिल दे दिया और बड़ी धूम धाम से दोनों की शादी हुई आपको बता दें कि करिश्मा ऑपने शादी में बहुत संदर लग रही थी हाला कि ये शादी चली नहीं और दोनों का दलाक हो गया रिशी गपूर और नीटु कपूर की लाडली बेटी रिदिमा की शादी भरत सहनी से हुई रिदिमा की मुलाकात भरत से लंडन में पढ़ाई के दोडान हुई थी चार साल साथ रहने के बाद उन्होंने 2006 में शादी कर ली उनकी बेटी समारा का जन्म 2011 में हुआ था कपूर खांदान की बेटी की शादी भी बड़ी शांदार तरीके से संपन हुई थी राजकपूर की बेटी रीमा और मनोज जैन के बेटे अर्मान जैन और अनीशा पहली बार निव यॉर्क में मिले उन्हें अर्मान के छोटी भाई आधर ने मिलवाया था अर्मान जैन और अनीशा की लव स्टोरी की शुरुआत फ्रेंशिप से हुई जिसके बाद दोनों ने अपने साथ साल के रिष्टे को शादी के बंधन में सील कर दिया साल 2020 में दोनों की शादी हुई और ये साल की सबसे शानदार और फेमस शादी थी जिसमें पूरा कपूर परिवार शामल हुआ था करीना कपूर और सैफ अली खान करीना कपूर और सेफ अली खान ने एक दूसरे को लंबी समय तक डेट करने के बाद 2012 में शादी की थी ये शादी ऐसी थी जिससे लेकर फिल्म गलियारे में बड़ी चर्चा हुई आपको बता दें कि दोनों की शादी के लिए पहले करीना की मा बबीता तैयार ही नहीं थी लेकिन फिर वो भी इसके लिए मान गई करीना ने अपनी शादी में साथ शर्मिला का लहंगा पहना था जिसकी बहुत तारीफ हुई लोगों ने खूब तारीफ की खास बात ये है कि लंबे अर्से तक कपूर खांदान की सभी लड़कियां और बहुएं फिल्मों से दूर रहे थे बेचियों के दूर रहनी की परंपरा को तोड़ा करिश्मा और करीना ने जबकि बहु नीतू सिंग ने शादी के करीब 30 सालों पाद फिल्मों में एक्टिंग कर परिवार में नई परंपरा की शिरुआत की तो ये था कपूर खांदान और उनसे जुड़ी शादियों का संचिप्त ब्योरा ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर जरूर बताएं अगर आपके पास इस संबंध में कोई और जानकारी हो तो वो भी अवश्य शेयर करें हमें आपके कमेंट का बेस अबरी से इंतजार रहेगा अब दीजी अपनी दोस्त और होस्ट शशिप्रिया को इजाज़त नमस्कार